So hello guys, welcome back to S T and this और Sandeep भैया। एंड आज की वीडियो में हम JOSAA Counselling के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, जोसा की कंप्लीट registration प्रोसेस के बारे में और जोसा में इस बार क्या बड़े बदलाव हैं और इसका क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। सीधा सीधा बोलूं तो इस बार जोसा छः राउंड के बजाय सिर्फ और सिर्फ पाँच राउंड में निपटने वाला है और उसके बाद CSAB में क्या होने वाला है, क्योंकि हर साल जोसा की जो सीटें बच जाती थी N I Ts and triple I Ts and G F T Is की, वो CSAB राउंड के थ्रू भरी जाती थी। बट इस बार क्या होगा और CSAB से अगर भरी जाने वाली है तो कितनी राउंड की CSAB होने वाली है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि CSAB भी एक राउंड में ही निपटा दिया जाएगा। तो एक्चुअल क्या है और आपको counselling कैसे करनी है, आपको choice filling कैसे करनी है, जो कि सबसे मेजर पोर्शन होने वाला है। अगर आप choice filling ढंग से करेंगे तो आपको कॉलेज ढंग का मिलेगा, गारंटेड है। अगर आप choice filling में गड़बड़ी करेंगे तो हमेशा पछताएंगे, चार साल ही नहीं पूरे जीवन पछताएंगे कि काश थोड़ा बढ़िया से कहूँ choice filling कर लिया होता तो हो सकता था बढ़िया कॉलेज में एडमिशन हो जाए। तो ये इन सारी चीज़ों का अपने को ध्यान में रखना है। अब JOSAA Counselling की अगर मैं बात करूं तो देखो जोसा का शेड्यूल पहले ही लॉन्च हो चुका है और इस बार टोटल जो राउंड होने वाले हैं दिस इज फाइव राउंड्स। ये छठवां राउंड कई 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 कह रहे थे कि सर ये छठवां राउंड है, नहीं नहीं ये कोई छठवां राउंड नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पांच राउंड ही हैं और इस बार पांच राउंड ही होने वाले हैं। हाँ लास्ट ईयर छह राउंड थे, नो डाउट लास्ट ईयर जो राउंड्स थे वो बिल्कुल छह थे, बट अभी सिर्फ और सिर्फ पांच है। अब अगर देखो जोसा की बात किया जाए तो इसमें छब्बीस आई आई टीज़ हैं जो कि जेई एडवांस के मार्क्स से मिलने वाले हैं। ये जेई एडवांस से मिलते हैं, ना कि मेन से मिलते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो एनआईटी प्लस सिस्टम आ जाता है जिसमें बत्तीस एनआईटी है, छब्बीस ट्रिपल आईटी है और चालीस जीएफटीआई है। अच्छा बोलोगे चालीस कैसे हो गया? हाँ भैया इस बार जीएफटीआई की संख्या चालीस है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस बार कितने आ, कितने कॉलेजेस जो हैं आ, कितने कॉलेजेस इस बार पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो देखो इन्होंने लिस्ट निकाल दिया है कि जो छब्बीस जो आई आई टीज़ हैं वो टोटल तेईस आई आई टीज़ हैं नई और पुरानी मिला के। एनआईटी और आईएसटी शिवपुर, आईआईईएसटी शिवपुर भी एक एनआईटी बन चुका है। इसमें ओवरऑल जो तुम्हें देखने को मिलेगा बत्तीस आईएसटीज देखने को मिलेंगी। ट्रिपल आईटीज की बात किया जाए तो ट्रिपल आईटीज में आपको टोटल 26 ट्रिपल आईटीज देखने को मिलेंगी। और अगर बात किया जाए तो यूनिवर्सिटीज़ में, जी एफ टी आईज़ में आपको टोटल जो जी एफ टी आईज़ देखने को मिलने वाली हैं वो 40 जी एफ टी आईज़ देखने को मिलने वाली हैं। इसमें से एक जी एफ टी आई जो लास्ट में आपको दिख रहा है, गति शक्ति विश्वविद्यालय, ये एक अच्छी खासी जी एफ टी आई है, ये बहुत तेज़ी के साथ ग्रो कर रहा है, विश्वविद्यालय बन गया, ठीक है। पहले जो था एन आर टी आई हुआ करता था, अभी पिछले साल से गति शक्ति विश्वविद्यालय बन गया है, तो ये रिसेंटली ऐड हुआ है। और उसके अलावा central university of central university of Jharkhand Ranchi, ये पहले सी यू ई टी के थ्रू भी एडमिशन दे रहा था, अब इस अब इस जो central university of Jharkhand Ranchi है उसको इन लोगों ने जी एफ टी में भी ऐड कर दिया है, जीएफटीआई में भी ऐड कर दिया है, तो टोटल 40 जीएफटीआईज हैं। <clears throat> अब देखो हर एक जीएफटीआई अच्छी नहीं है, ये मान के चलो। कुछ ही जीएफटीआईज हैं जहाँ पे मैं तुम्हें एडमिशन लेने के लिए बोलूँगा, बाकी जीएफटीआईज में तो बड़ा मामला ख़राब है, बट फिर भी फिर भी अगर तुम्हें जीएफटीआईज में देखना हो तो तुम जीएफटीआई में देख सकते हो, बिट्स बीआईटी मेसरा को देख सकते हो, बीआईटी मेसरा के अलावा तुम पेक चंडीगढ़ को देख सकते हो, उसके अलावा ट्रिपल आईटी नया रायपुर को देख सकते हो, ट्रिपल आईटी भुवनेश्वर को देख सकते हो, उसके बाद हैदराबाद यूनिवर्सिटी को से देख सकते हो, जेएनयू को देख सकते हो, गति शक्ति को देख सकते हो। ये कुछ जीएफटीआई हैं जो ओके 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 सी हैं। <laughs> उसके बाद थोड़ा सा इनसे भी ज़्यादा नीचे लो लेवल का हो जाता है, जेके इंस्टीट्यूट हो गया, आईआईटी रैम हो गया, बहुत सारी हैं। और जैसे बहुत नीचे जो हैं जैसे कारपेट टेक्नोलॉजी वगैरह ही हैं, हैंडलूम टेक्नोलॉजी वगैरह हैं, ये तो बेकार हैं, इनमें जाने का कोई मतलब नहीं है। Indian Institute of Engineering Technology, H S Gaur University जो सागर में है, इसका भी कोई खास मेरे को तो नहीं लगता कि तुम्हें भरने में फ़ायदा है, इससे अच्छा तुम स्टेट में ले लेना। <clears throat> उसके अलावा गुरुकुल कांगड़ी हो गया, गानी खान हो गया, बहुत सारी ऐसी जीएफटीआईज हैं जहां एडमिशन लेने के बजाय I would like to suggest कि तुम कहां पर एडमिशन ले लो, अपने स्टेट में जाकर एडमिशन ले लो, क्योंकि इनसे बेहतर कॉलेज स्टेट में मिलते हैं। <clears throat> अब सवाल आता है कि भैया अच्छा ठीक है, टोटल सीट कितनी है, तो देखो आईआईटीज़ में लगभग 16,580 के आसपास सीट है, एनआईटीज़ में 24 से 25,000 के आसपास सीट है, ट्रिपल आईटीज़ में 7-8 हज़ार के आसपास सीट है, जीएफटीआईज में लगभग 10,000 के आसपास सीट है। टोटल 50 से 60 हज़ार ही बच्चों का एडमिशन हो पाएगा, लो से लो ब्रांच सब मिला जुला के। बच्चे कितने बैठे थे, 14,15,000, और एडमिशन कितनों का होगा, 50 से 60 हज़ार ही बच्चों का। तो बाकी बच्चों को क्या करना है, तो देखो इसमें से भी बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो बहुत सारी सीटें नहीं लेंगे, जो नीचे वाली हैं वो हर साल खाली रह जाती हैं। तो उसका ऑप्शन ये है कि तुम स्टेट में ट्राई करो, जो स्टेट की counselling शुरू हो रही है। <clears throat> अब बात करते हैं कि भैया बच्चा बोलता है कि भैया जोसा की counselling होनी कैसे है और टोटल आ, कितना खर्चा आने वाला है, तो मैं तुम्हें बताता हूँ। खर्चा जोसे के लिए तीन पार्ट में डिवाइड कर लो। पहला registration, तो जोसा का registration जीरो रुपए का होता है, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, कौन कौन रजिस्टर कर सकता है, तो जो जो जेईई मेन क्लियर किया हुआ है वो किया हुआ है वो registration कर सकता है जोसा में। अच्छा, अगर जो जेईई मेन क्लियर नहीं किया है क्या वो जोसा में registration कर सकता है? हाँ भैया वो भी कर सकता है, ऐसा कोई नहीं दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी कर ले जोसा में registration, कोई मनाही नहीं है, किसी को भी सीट मिल जाएगी। वो डिपेंड करेगा तुम्हारे कट ऑफ पे। जैसे अगर तुम CSAB राउंड का देखो, CSAB राउंड का कट ऑफ देखो, अगर तुम CSAB राउंड का कट ऑफ देखो तो लास्ट एडमिशन किस कहाँ पे हुआ था, तो लास्ट एडमिशन जो हुआ था, अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं तो आप देखना जनरल कैटेगरी का, अब मैं बात कर रहा हूं, पीडब्ल्यूडी हटा दो, जनरल कैटेगरी का बात कर रहा हूं।
तो होम स्टेट में नौ लाख पचहत्तर हज़ार पे सिविल इंजीनियरिंग में एनआईटी सिक्किम में हुआ था, नौ लाख पचहत्तर हज़ार पे होम स्टेट में एनआईटी सिक्किम में। आप एक बात बताओ, एनआईटी सिक्किम, अब जो नौ लाख वाला रैंक वाला बच्चा है वो कौन सा कट ऑफ क्लियर किया होगा जनरल कैटेगरी से? होम स्टेट का तो कट ऑफ से कोई लेना देना नहीं है, नहीं है ना, लेकिन फिर भी उसको एनआईटी मिल रही है। क्यों मिल रही है? क्योंकि जोसा में बैठने के लिए कट ऑफ का कोई लेना देना नहीं है। कट ऑफ चाहे क्लियर हो चाहे क्लियर ना हो, चाहे रैंक आठ लाख बनी हो, नौ लाख बनी हो, छः लाख बनी हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप बैठिए। बस आपको ये पता होना चाहिए कि आपको बैठने में फ़ायदा है या नहीं है। अगर फ़ायदा हो तो बैठिए, ना फ़ायदा हो तो मत बैठिए। सिंपल सा रूल है counselling का। किसी भी counselling में अगर आपको लग रहा है कि यहाँ बेहतर कॉलेज मिलने की संभावना है आपके रैंक पर, अब ये कैसे पता चलेगा बेटा? तो ये रिसर्च से पता चलेगा, मेरी वीडियोस देखने से पता चलेगा, या फिर तुम खुद जाके ये सब बैठ के रिसर्च करो तो जाके पता चलेगा। अगर तुम ऐसा कर पाते हो तो you will get a good idea कि हाँ भैया बैठना है कि नहीं बैठना है। तो कट ऑफ का इससे जो मन में एक वहम होता है कि किसको अप्लाई करना चाहिए, तो अप्लाई कोई भी कर सकता है, कट ऑफ का इससे कोई लेना देना नहीं है। ओके, अब फीस कितनी लगेगी? तो registration में कोई फीस नहीं लगेगी। उसके बाद फीस कहाँ लगेगी? तो सीट एक्सेप्टेंस फीस देने में। जैसे मान लो तुमने registration कर लिया, तुमने choice filling कर ली, तुम counselling में बैठ गए और तुमको कोई सीट अलॉट कर दिया जाता है। तो जब सीट अलॉट किया जाएगा तो सबसे पहला काम जो तुम्हें आंख बंद करके करना होगा वो करना होगा सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना। अगर सीट एक्सेप्टेंस फीस नहीं जमा करोगे बेटा तो एडमिशन कैंसिल, कोई नहीं रोक सकता है। और एडमिशन कैंसिल होने के साथ साथ तुमको जोसा के राउंड से बाहर किक मार के निकाला जाएगा कि भैया चलो निकलो, अब तुम जोसा के लायक नहीं हो, अब जोसा तुम्हारे लिए नहीं है, अब तुम हटिए, या तो CSAB में बैठिए या कहीं और एडमिशन लीजिए। तो सीट एक्सेप्टेंस फीस के लिए सजग रहना, ज़्यादा दिन का टाइम नहीं मिलता है, दो से तीन दिन का टाइम मिलता है, उसी तीन दिन में तुम्हें सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना है गारंटी के साथ, तुम्हें अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पे। तो this is और कितना जमा करना है? तो अगर आप जनरल ओबीसी डब्ल्यू एस हैं तो पैंतीस हज़ार जमा करना है, अपने खाते में डाल के रख लेना। और ऐसा खाता होना चाहिए जिससे पैंतीस हज़ार का ट्रांजेक्शन हो भी सके। ऐसा ना हो कि साइबर कैफे वाले के पास जा रहे हो, बोल रहे हैं कि अच्छा पैंतीस हज़ार का पेमेंट करूंगा तो मैं पाँच हज़ार चार्ज एक्स्ट्रा करूंगा, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम लोग इस चीज़ों को भुगत चुके हैं। एक बार मुझे अपना पेमेंट करवाना था और जिस भी साइबर कैफे वाले के पास जा रहा था तो बोल रहा था ट्रांजेक्शन चार्ज लगेगा, और ट्रांजेक्शन चार्ज पाँच हज़ार हम लेंगे। तो उस टाइम का वो ज़माना था, हम लोग को यूपीआई, ऑनलाइन क्रेडिट, डेबिट ये सब कुछ पता नहीं था, तो हम लोग भी इतने भोले थे कि बोलते थे अच्छा ठीक है सर ले लो ले लो कर दो, लास्ट डेट चल रहा है। तो ये क्या है ना कि पहले के ज़माने में तो हुआ करता था, अब तो बच्चा बहुत स्मार्ट हो गया है, तो I think अब ये समस्या ज़्यादा नहीं होगा। और अगर आप एस सी एस टी या पी डब्ल्यू डी हो तो सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये लगेंगे। अब एक बात और ध्यान रखिएगा, पाँच हज़ार फीस जो होता है ना जोसा में प्रोसेसिंग चार्ज होता है, जब भी आप विड्रॉल मारोगे तो काट के ही वापस मिलेगा, पूरा पैसा वापस नहीं मिलेगा। <laughs> उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो तीसरा जो दूसरा पैसा आपको देना होगा, पहला पैसा तो सीट एक्सेप्टेंस फीस देना होगा, दूसरा पैसा आपको पार्शियल एडमिशन फीस देनी होगी। अगर आप सीट एक्सेप्टेंस फीस दे देते हो और पार्शियल एडमिशन फीस नहीं देते हो तो भी आपका सीट कैंसिल हो जाएगा, कोई बचा नहीं सकता है उसको, सीट कैंसिल होना तय है। तो आपको सजग रहना है, टाइम टाइम पे एक्शन लेते रहना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे एक्शन लेना है, <clears throat> सीट मिल, हर राउंड का रिजल्ट मिलने के बाद सीट को एक्सेप्ट करना है और एक्सेप्टेंस फीस जमा करनी है, और लास्ट में आपको पार्शियल एडमिशन फीस जमा करना है, और जब फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाए कॉलेज तो फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए जाना है। मोटा मोटी अभी समझिए। अब पार्शियल एडमिशन फीस कितना देना होता है, तो वही जनरल, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पैंतालीस हज़ार और एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए twenty thousand, twenty thousand seat partial admission fees दिया जा, देना होता है। इसके बजाय भी आपका एडमिशन नहीं होगा। तो कायदे के साथ आपको इन सारी चीज़ों पे बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। अब हम बात करते हैं जोसा का शेड्यूल क्या है। तो देखो जोसा के शेड्यूल को थोड़ा सा समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर शेड्यूल के साथ आप गड़बड़ी करोगे तो आपके साथ भी गड़बड़ी हो जाएगा। देखो कहानी शुरू होगी तुम्हारा यहाँ से। देखो मंडे को 10 तारीख से 17 बजे, मतलब 5 बजे से इनका registration, choice filling एंड बाकी सारी चीज़ें, बाकी सारी चीज़ें इनकी शुरू हो जाएंगी, बाकी सारी चीज़ें इनकी शुरू हो जाएंगी 10 बजे से, पाँच बजे से लेके। तो तुम सबसे पहले जोसा के उस पे जाओ, जोसा की वेबसाइट पे जाओ, जोसा के होम पे जाओ। होम पे जाने के बाद से <clears throat> यहीं पर आएगा candidate activity dashboard, candidate activity board आएगा, तो तुम उस पर बस क्लिक करना और क्लिक करने के बाद से तुम registration शुरू कर देना। <clears throat> अभी आ, आ, आया नहीं है, इन लोगों ने लिखा है कि वी अवेलेबल सून, हम जल्दी अवेलेबल हो जाएंगे, तो अभी एक्चुअली में आया नहीं है, आएगा तो ये लोग क्या करेंगे उसे शुरू करेंगे, लेकिन आज ही से इनका registration शुरू हो जाएगा। registration फ्री में होगा अपना जेई में। अब जैसे registration होगा उसकी छोटी छोटी सी वीडियो एक मैं बना के डाल दूंगा, उसी तरीके से registration करना, registration में गड़बड़ी मत करना। <clears throat> उसके बाद से पंद्रह, अब registration करने के बाद से आपको choice filling में जाना होगा, आपको choice filling करना होगा। choice filling बहुत अच्छे तरीके से करना होगा। choice filling मैं अलग से कराऊंगा। और जो लोग हमारा प्रोग्राम लेना चाहते हैं, जिनको नहीं समझ में आ रहा है कि choice filling कैसे कराना है, बेहतर से बेहतर कॉलेज क्या मिल सकता है उनके रैंक पे, तो आप एक काम करिए, S T B G academy app download करिए, वहां से जोसा प्लस CSAB का प्रोग्राम बाई करिए। पाँच सौ रुपये का ऑफर चल रहा है और सिर्फ सौ लोगों, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारे लोग ज्वाइन कर चुके हैं, there are only hundred seats are remaining. सौ लोगों की सीट थी कल जब मैं लाइव में था तो, और सुबह से लेके अब तक चालीस सीट जा चुकी है, तो only sixty seats are remaining. Sixty seat fill होने के बाद से हम क्या कर देंगे, इस जोसा वाले प्रोग्राम को बंद कर देंगे, क्योंकि बहुत कम टाइम होता है choice filling बनाने का और choice filling भरने का। हमारा काम, हम बहुत पर्सनलाइज choice filling करते हैं, बहुत दिमाग लगा के choice filling करते हैं कि बच्चे को जो बेस्ट से बेस्ट कॉलेज हो सकता हो वो मिल जाए। तो इसमें हम अपनी जी जान लगाते हैं। तो आप अगर चाहें तो हमारा प्रोग्राम ज्वाइन करिए, हम आपकी पर्सनलाइज choice filling बनाएंगे, आपके साथ डिस्कशन करेंगे, आपके बच्चे के भविष्य के लिए क्या बढ़िया है, क्या बेस्ट है, उस पर डिस्कशन होगा और उसके आधार पर आपकी choice filling बनाई जाएगी और वही भरी जाएगी। और अगर नहीं मिलता है तो फिर CSAB में भरा जाएगा। तो अगर जोसा में नहीं मिल नहीं भी मिल पाया तो हम CSAB में आपको फुल सपोर्ट करेंगे, है ना। और कोशिश यही रहती है कि जोसा में एटलीस्ट एक सीट बच्चे के हाथ में आ जाए, फिर हम CSAB में जाएँ। तो जोसा के साथ साथ हम आपको CSAB में भी सपोर्ट करेंगे, स्पॉट राउंड तक आपको सपोर्ट मिलने वाली है। उसके बाद हम स्कॉलरशिप वगैरह में भी सपोर्ट करेंगे, तो उसके लिए आप बिल्कुल भी चिंतित मत होइएगा। तो आप S T B G academy app download करके हमारा प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। अब उसके बाद पंद्रह तारीख से पहले पहले कोशिश करिएगा कि आप सारा काम अपना कर लें। कौन सा काम? choice filling का काम। choice filling का काम अगर पंद्रह तारीख से पहले पहले आप कर ले रहे हैं, अगर पंद्रह तारीख से पहले पहले अगर आप कर रहे हैं तो आपका मोटा मोटी काम क्या हो जाएगा, choice filling का हो जाएगा। क्योंकि choice filling का जो रिजल्ट आएगा मॉक वन, मॉक वन मतलब होता है, वैसे ये कोई रियल नहीं है, ये बस मॉक वन इसलिए आता है ताकि आपको पता चले कि ये किस एल्गोरिदम पे काम कर रहे हैं, जोसा किस तरीके से आपके सीट को अलॉट कर रही है, क्या इनका एल्गोरिदम होने वाला है। अगर आप मॉक वन में नहीं भी बैठ पाते हैं तो परेशान मत होइएगा, कोई चिंता वाला विषय नहीं है। अगर बैठते हैं तो भी अच्छा है, नहीं बैठते हैं तो भी कोई बात नहीं है। तो पंद्रह को मॉक वन आएगा और सत्रह को मॉक वन आएगा। मीनवाइल दस तारीख से लेके, मतलब आज से लेके मोटा मोटी अट्ठारह तारीख तक आपको choice filling अपनी कंप्लीट कर लेनी है। आपको किसी भी हाल में choice filling कंप्लीट कर लेनी है शाम को पाँच बजे से पहले। शाम को पाँच बजे से पहले, अगर शाम को पाँच बजे मोटा मोटी आप अपनी choice filling कंप्लीट कर लेते हैं तो कोई इशू वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हो जाएगा आप, आपका काम। उसके बाद उन्नीस को आपका वेरिफिकेशन और वैलिडिटेशन होगा। उन्नीस तक आपका क्या हो जाएगा, सारा आपने जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड किए थे वो, वो, उसका वेरिफिकेशन वगैरह होगा। मतलब उन्नीस को छोड़ के बीस को आपके राउंड वन का रिजल्ट आ जाएगा और बीस से आपका राउंड वन शुरू हो जाएगा। तो सबसे पहले आपका काम है, सबसे पहले registration करिए, registration के बाद से अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाइए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद से आ, आ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद से आपको क्या करना है कि choice filling करनी है और choice filling के बाद से आपका काम शुरू हो गया। choice filling के बाद से राउंड वन का रिजल्ट आएगा और अपडेटेड रहिएगा। राउंड वन का रिजल्ट आने के बाद से आपको क्या करना है, वही जो मैं सीट एक्सेप्टेंस फीस बोल रहा था, सीट एक्सेप्टेंस फीस वो जमा करना है। <laughs> उसे जमा करने के बाद से जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा आपको पहले ऑनलाइन रिपोर्टिंग करनी है। रिपोर्टिंग में सबसे पहले सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करना है, उसके बाद जो जो डॉक्यूमेंट बोलेगा उसे अपलोड करना है। उसके बाद से अगर कोई डॉक्यूमेंट में कमी आती है तो ये लोग क्वायरी राइज करेंगे और उस क्वायरी राइज उस क्वायरी का आपको रिस्पॉन्स करना है। और अगर डॉक्यूमेंट में कोई कमी नहीं आती है तो कोई क्वायरी रेज नहीं होगी। तो ये बात अपने को ध्यान में रखना है। Okay, I hope you are getting my point. एक मिनट गाइस।
ओके, तो गाइज राउंड वन खत्म होने के बाद से आपका चौबीस तारीख को चौबीस तारीख को लास्ट डेट होगा पेमेंट का। अब देखो इन लोगों ने किसको किस डेट को पेमेंट करवाया तुमसे, बीस को रिजल्ट दिया है ना, बीस को रिजल्ट दिया और चौबीस तक ही पेमेंट मांग रहे हैं। तो मैंने वही बोला ना कि तुम्हारे पास बहुत कम टाइम होगा सीट एक्सेप्टेंस फीस जमा करने के लिए, तो पैसा पहले से आपके खाते में होना चाहिए, क्योंकि सबसे पहला काम ही आपका है सीट एक्सेप्टेंस फीस। उसके बाद आपको तीन ऑप्शन चूज करने को आएगा, फ्रीज, फ्लोट और स्लाइड। फ्रीज का मतलब है कि पहले राउंड में जो आपको सीट मिल गई आप उससे संतुष्ट हो, आप उसी में एडमिशन लेना चाहते हो तो फ्रीज कर दो। फ्लोट मतलब आप इससे बहुत संतुष्ट नहीं हो, आप चाहते हो कि इस, इस ये जो आपको सीट मिली है, मान लेते हैं आपने 50 choice filling मिल करी तो पचासवें में से 50 choice filling में से आपको मान लीजिए दसवें नंबर का चॉइस मिल गया, लेकिन आप चाहते हो कि ऊपर की चॉइसेस मिले, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, ऐसे ऊपर की चॉइसेस मिले, तो आपको क्या करना होगा उस केस में, आप उस आपको उस केस में फ्लोट करना होगा। अगर आप फ्लोट करोगे तो आप राउंड टू में चले जाओगे, और अगर आप स्लाइड कर दोगे तो स्लाइड का मतलब ये होता है कि आप with in the college branch को ऊपर चाहते हो लेकिन कॉलेज चेंज नहीं करना चाहते हो। ओके, तो ये आ, कुल मिला जुला के इनका है कि भैया पच्चीस पच्चीस तक इनका 26 तक राउंड वन चलेगा, उसके बाद से 27 से राउंड टू शुरू होगा, फिर वही प्रोसेस रिपीट होगा। सबसे पहला सीट आ, का रिजल्ट आएगा, उसके बाद ये लोग ऑनलाइन रिपोर्टिंग करवाएंगे, ऑनलाइन रिपोर्टिंग में fees payment, document upload, response वगैरह कराएंगे, और कुल मिला जुला के उसके बाद ये लोग लेके चलेंगे आपको, फिर फ्रीज, फ्लोट और ये सब करने के बाद से वो आपको फिर राउंड थ्री में भेज देंगे। और अब मीनवाइल अगर आपको किसी भी राउंड में विड्रॉल मारना है, जैसे मान लो आपने पहले राउंड में पैसे सबमिट कर दिए, पहले राउंड में पैसे सबमिट कर दिए और दूसरे राउंड में आप चाह रहे हो कि नहीं सर आप दूसरे राउंड में मुझे जैक दिल्ली में डीटीयू मिल रहा है, मैं नहीं लूंगा इधर का कोई भी कॉलेज, तो आप विड्रॉल मार लो, प्रोसेसिंग चार्ज पाँच हज़ार काट के आपको बाकी के पैसे वापस कर दिए जाएंगे, लेकिन वो वापस होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। उसके बाद राउंड थ्री में भी सेम है, राउंड फोर में भी सेम है और राउंड फाइव में भी सेम है। अब राउंड फाइव में सिर्फ मतलब राउंड फाइव जो होता है आईआईटी के लिए लास्ट राउंड होता है। अब अगर तुमको राउंड फाइव में कॉलेज कुछ मिला और तुम आईआईटी को एक्सेप्ट भी कर लिए और बाद में अगर तुम छोड़ के भागोगे तो आईआईटी वाले फिर अगले साल तुमको बैठने नहीं देंगे, ये भी बात ध्यान रखना। आईआईटी छोड़ के अगर तुम भाग रहे हो तो फिर आईआईटी वाले तुमको नेक्स्ट ईयर लेंगे नहीं, तो ये भी एक बड़ा पॉइंट होता है। अब इसमें क्या है भैया, इसमें क्या है कि ये फाइनल राउंड होगा राउंड पांच, इसमें भी वही सारा होगा। और राउंड पांच होने के बाद से इसमें ऑप्शन थोड़ा सा इन्होंने बढ़ा दिया है कि सत्रह से तेईस तक ये विड्रॉल का ऑप्शन दे रहे हैं कि पांचवें राउंड के बाद भी अगर किसी को लग रहा है कि भैया मैं विड्रॉल मारना चाहता हूँ, मैं नहीं एडमिशन लेना चाहता हूँ, मुझे जो सीट मिला है वो सीट नहीं चाहिए मेरे को, I am not interested, एक काम करो मेरी सीट ले लो, मेरा पैसा दे दो, तो आप विड्रॉल मार लेना इस इस डेट पे, तो उसके बाद से कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, उसके बाद उसके बाद का पोर्शन ध्यान रखना, पांचवा राउंड खत्म होने के बाद 24 जुलाई से 26 जुलाई के बाद में आपको पार्शियल एडमिशन फीस देना पड़ेगा। पार्शियल एडमिशन फीस देना पड़ेगा, दैट इज़ वेरी नेसेसरी. कई बार बच्चा छोड़ देता है, पार्शियल एडमिशन फीस नहीं देता है, और जब बच्चा पार्शियल एडमिशन फीस नहीं देता है तो ये इसकी सीट कैंसिल हो जाती है। तो ये गलती नहीं करना है, क्योंकि देखो ये जो चीज़ है ना, ये सारा फीस आपके वैसे भी फीस में एडजस्ट होने वाला है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा परेशान मत होना। पार्शियल एडमिशन फीस आप उसको दे दोगे। अच्छा, जो पीडब्ल्यूडी वाले कैंडिडेट्स हैं भैया, उनको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए पहले ही जाना पड़ेगा, तो आप अपना अपने हिसाब से देख लेना। अब जब ये सब कंप्लीट हो जाएगा तो आपको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए अपने कॉलेज में जाना होगा, उसमें मैं टाइम टू टाइम वीडियो बनाता रहूंगा। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़, इसके बाद CSAB राउंड शुरू होगा। CSAB राउंड अपने CSAB के वेबसाइट से होगा, फ्रेश registration होगा, सब कुछ फ्रेश फ्रेश होगा CSAB राउंड में। तो आप क्या करिएगा, CSAB राउंड में चलिएगा। अब CSAB राउंड क्या है उस पर भी एक डिटेल वीडियो बना दी जाएगी। अभी मैंने जोसा का एक मोटा मोटी आपको आइडिया दे दिया। अब बच्चा पूछेगा भैया जोसा में किस रैंक तक बैठना चाहिए, मैं तुम्हें बता देता हूँ जोसा में किस रैंक तक बैठना चाहिए। तो देखो ये रहा जोसा। जोसा में अगर तुम एनआईटीज़ की बात करो कि सिर्फ एनआईटीज़ में एडमिशन किस रैंक तक हुआ है, मैं होम स्टेट हटा देता हूँ, सिर्फ अदर स्टेट का अपन लोग देखते हैं, अदर स्टेट का अपन लोग देखते हैं। तो अदर स्टेट में जो लास्ट एडमिशन हुआ है 59,000 में केमिस्ट्री का हुआ है जनरल वाले कैंडिडेट्स का, और श्रीनगर में मेटलर्जी का हुआ है 58,000 पे। तो कुल मिला जुला के जो लास्ट एडमिशन है वो यही हुआ है। बाकी होम स्टेट लगा के तो बहुत लो रैंक तक एडमिशन होता है, जो नॉर्थ ईस्ट वाले हैं जैसे एनआईटी सिक्किम वगैरह में तो 10-10 लाख रैंक तक एडमिशन हो जाता है। एनआईटी सिक्किम हो गया, एनआईटी मिजोरम में इलेक्ट्रॉनिक्स नौ लाख छियालीस हज़ार पे मिली थी। तो ये तो डिपेंड करता है कि तुम कौन से स्टेट के हो, क्योंकि एनआईटीज़ में पचास परसेंट सीट जो होती है किसके लिए रिजर्व होती है, होम स्टेट वालों के लिए रिजर्व होती है। उसके बाद अगर मैं ट्रिपल आईटीज़ की बात करूं तो ट्रिपल आईटीज़ में कोई होम स्टेट कोटा नहीं है। ट्रिपल आईटी में लास्ट एडमिशन जो हुआ था जनरल कैटेगरी का, ओके ओके लास्ट एडमिशन जो हुआ था इलेक्ट्रॉनिक्स में वीएलएसआई जो हुआ था ये 53,000 पे बंद हो गया था। ये मैं सिर्फ जोसा जोसा की बात कर रहा हूँ, 53,000 में बंद हो गया था मणिपुर की इलेक्ट्रॉनिक्स। लेकिन अगर तुम सीसम में जाते हैं ना, सीसम में, तो सीसम में वही जो चीज़ है, वही जो चीज़ है, जो वही इलेक्ट्रॉनिक्स है मणिपुर की, कहाँ गया ये, वही मणिपुर की इलेक्ट्रॉनिक्स एक लाख रैंक पे जाके बंद हुई थी। तुम जोसा और CSAB में अंतर देखो, जोसा और CSAB में अंतर देखो। मैं बार बार कहता हूं कि तुम लोग CSAB तक जाना। वही मणिपुर जोसा में देखो तिरपन हज़ार पे बंद हुआ है, वही मणिपुर तिरपन हज़ार पे बंद हुआ है और CSAB में वही मणिपुर एक लाख संतावन हज़ार इक्कीस रैंक पर बंद हुई है। एक लाख संतावन हज़ार, एक लाख पाँच हज़ार सात सौ इक्कीस रैंक पे जाके उसी मणिपुर में इलेक्ट्रॉनिक्स बंद हुआ है। तो जोसा और CSAB में जलवा है, सीधे सीधे पचास हज़ार रैंक का डिफरेंस था यहाँ पर, ठीक है, ओके। उसके अलावा उसके अलावा अगर मैं ट्रिपल आई टीज़ के अलावा जी एफ टी आईज़ की बात करूँ तो देखो जी एफ टी आईज़, देखो जोसा में तो बहुत ज़्यादा हम खैर उम्मीद नहीं रखते हैं, पर जी एफ टी आईज़ में भी देखो नौ लाख रैंक पर होम स्टेट में यहाँ पे देवघर वगैरह में मैकेनिकल मिला हुआ है। और अगर तुम होम स्टेट हटा भी दो तो आठ नौ लाख रैंक तक एडमिशन होता है, आठ नौ लाख रैंक तक एडमिशन होता है। बिलासपुर में इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन आठ लाख संतावन हज़ार रैंक पे मिला हुआ है। तो जस्ट स्ट्रीम एंट्री मारना तो बहुत ईजी है। जैसे गुरुकुल कांगड़ी हरिद्वार में सात लाख चौवालीस हज़ार पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन मिला हुआ है। <laughs> बी I T Patna, इसका इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स सात लाख तीस हज़ार पे मिला है होम स्टेट कोटा लगा के। उसके अलावा मतलब बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं, एस एन वीडियो में सिविल इंजीनियरिंग छः लाख पे मिला हुआ है। तो मोटा मोटी एडमिशन तो लो रैंक तक हो जाता है जी एफ टी आईज़ में। जी एफ टी आईज़ में तो मोस्टली लोग पूछ पूछ भी नहीं रहे हैं, बट ये चीज़ है जिससे तुमको एक आइडिया लग जाएगा कि किस रैंक तक बैठना चाहिए। अब वही तुम CSAB में जब जाते हैं ना, CSAB में तुम CSAB का जलवा देखो। अभी तुम जोसा देख रहे थे, अब तुम CSAB देखो, CSAB ये तुम CSAB का जलवा देखो, CSAB में किस रैंक तक एडमिशन हो रहा है। तो CSAB में लो रैंक तक डेफिनेटली एडमिशन होता है। तुम्हें इससे कुछ एक बेसिक आइडिया मिल गया होगा कि किस रैंक तक बैठना चाहिए, किस रैंक तक नहीं बैठना चाहिए। बाकी जिस दिन मैं लाइव आऊँगा तो लाइव जोसा की choice filling कराने आऊँगा, तो उस दिन और क्लियर कर लेंगे। मैं सोच रहा हूँ कल लाइव आज आते हैं अपन लोग और जोसा की डिटेल choice filling अपन लोग बना लेते हैं, क्योंकि choice filling बनाने से पहले तुम्हें कुछ होमवर्क करना होगा। आई आई टीज़ का ऑर्डर डिसाइड करो, एन आई टीज़ का ऑर्डर डिसाइड करो, ट्रिपल आई टीज़ का ऑर्डर डिसाइड करो, वो हम डिसाइड कर चुके हैं और हम तुम्हें जल्दी उसे दिखा देंगे। इससे तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा आसानी हो जाएगी। तो I hope अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो definitely I am here for you. Okay, तो चलो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।